वेल्कूब टू फिचर दोसे चैनल में आपका स्वागता दोता है आज हम आपको किचन दिखाएंगे 18 वह पांच का जिसके हमने आपको उसके अंतर सब कुछ बता रहा है हमने कौन-कौन सा मेट्रियल लगा रहा है कौन-कौन सी फिटिंग लगा रहा है चले यह वीडियो श यह फिल्य की ना लाक्षं का इरिया जहां पर हमारा कूरण कि में स्टाल होगा है था हम एसंब के पल्कूरा सी कि तरह के बियंड loops को यह थे बिखुण के ऊगा वारे मौरा कवर ह करेंगे यह इस सब जाल लगार इसमकर पर्या मार को skण इसनितरे घृम्हाथ का मेजर जो वो है हमारा kitchen तो आपकी जो भी requirement होती है हमारी में फूरी कोशिश होती है उस requirement को देखते हुए आपकी kitchen को design करना तो हमें ये kitchen इंस्टॉल किया है आप इसे देख सकते हूँ इस kitchen को हमने action pizza के अखली हमार से ready करिया है front finish में हमने map में gray and white color combination से इसको ready किया है अभी जादा टाइम दा लेते हुए मैं आपको इस kitchen को explain कर देते हूँ counter top ये 32 mm का counter top है soundless sink है with vegetable drain जिसमें आप अपने vegetable या fruits बगारा वाश करके रख सकते हैं base side dustbin है and detergent holder पूरा kitchen hydraulic and sumless है grain trolley फ्रेंट आप फ्रेंट साइड पर देते हुए ये copper finish के handle है जुकिल का भी premium quality के है another grain trolley जिसमें आप अपने चावल आटा बगार रख सकते हैं then premium steel partition basket है with quadro same premium steel basket है with ये ठाली बगारा प्रेट बगारा के लिए बना हुआ है आप इसमें रख सकते हो similar ये भी premium steel basket है with quadro another basket slender के लिए प्रविजन हो kuchina hop ये cleaning के भी हाफ से भी काफी अच्छा होता है and four burner है जिसपे आप एक time में काफी अपनी cooking कर सकते हो then first row है with PVC cutlery जो की removable होती है आप इसको wash करके again use कर सकते हो and partition होती है जिससे की आप अपने spatula and spoon को अलग लग हिस्सों में रख सकते हो second row है ये उससे थोड़ा बड़ा ड्रो होता है आपके boxes ये आपके utensils ये multi-purpose uses के लिए होता है आप अपने uses के accordingly इसको use कर सकते हो then last row है जिसमें की हमने plate rack दिया हुआ है इसमें आप अपने थाली plate रख सकते हो ये PVC का है then bottle pull out जिसमें की लास्ट वाल में आप देख रहे हो partition भी है जिससे की आपके bottles वागेरा एक जगा पही रहते हैं इसको भी आप अपने spices यापने bottles के लिए यूज का सकते हैं fridge रखा हुआ इदर and friends जैसे के आप ये boxes देख रहे हैं यहां पे customer की requirement ही कि उनको बाइन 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 रखने के लिए space जहिए थी तो उस requirement को देखते हुए हमने उनके लिए ये वाइन रहे है then lift up है कुचीना की ही auto clean chimney है sensor operating जिसको की आप manually भी operate का सकते हो इस तरफ window है दैसे की आप देखते हो यहां पे हमने microwave के लिए space छोड़ी है then another lift up है wall side corner unit है with adjustable shelf and last है हमारा dish rack जिसमे की हम drain tray देते हैं जब भी आप अपने दुले होई बरतन इसमें रखते हैं तो जो भी पानी निकलता है वो यहां पे store हो जाता है but यह optional है आप इसे with or without use कर सकते हो so friends जैसे मैंने आपको पहले लिए आपके साथ explain किरा कि kitchen हमारे घर का एक major part होता है and हमारी में पूरी कोशिश होती है जो की हापकी requirement है उसको हम अपनी होर से पूरी करें because kitchen में में पूर्ब्रम होती है storage की and इसके लिए हम पूरी कोशिश करते है आपको जावल से जावल से स्टोरेज दे तांकि आप अपना जावल से समान उसमें रख सके and storage की बिहाब से या kitchen को यूज करने की बिहाब से आपको कोई प्रॉब्रम ना आए and अगर आप हमसे kitchen design करवाना चाहते है तो screen पे हमारे number चल रहे है आप उन पे हमें contact कर सकते है and ये kitchen हमने district Kangra के नारिगाटी में इस्तोर कर रहा है और हमारे चैनल को like कर सकते है subscribe कर सकते है जो भी आपको question है आपको question होंगे क्योरी होंगे क्योंगे आपको reply point section में मिल जाएगे आपको जाला से जाला हमें like करिए उससे हमारा motivation बढ़ता है and हम भी आपको अपनी और से best design daily की कोशिश करते है तो तब तक के लिए आप इस वीडियो के enjoy कर सकते है thank you है कुछ झाल झाल झाल